So hello friends, welcome once again. आज हम बात करने जा रहे हैं power of judges की, या फिर बोल सकते हैं इसे power of courts की, और साथ ही साथ एक ऐसे कंट्रोवर्शियल क्वेश्चन की, या फिर इशू में ये क्वेश्चन रहता है कि पावर्स किसकी ज़्यादा हैं, जजेस की या फिर Executive magistrates की, या हम बोल सकते हैं DJ की या फिर DM की, डिस्ट्रिक्ट जज की या फिर डिस्ट्रिक्ट magistrates की। तो आज हम इस क्वेश्चन का जवाब देने की कोशिश करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहली बात, अकॉर्डिंग टू crpc अगर हम देखें कोड ऑफ क्रिमिनल प्रोसीजर, तो इसमें बताया गया है कि courts by which offences are triable. पहले हम बात करते हैं कि कौन-कौन से ऑफेंस कौन-कौन सी कोर्ट्स ट्राई कर सकती है। इट मीन्स वो उसका cognizance ले सकती है, उसको वो अपने उस कोर्ट में वो केस चल सकता है। तो हम बात करते हैं इस सेक्शन में क्या दिया हुआ है। इसमें देखिए बोला गया है for the purpose of offences are divided into two classes. सबसे पहली बात बेसिक चीज़ ये है कि ऑफेंस को दो कैटेगरीज में बांटा गया है इस सेक्शन के अकॉर्डिंग, कि offence under IPC and any other offences, वो ऑफेंसेस जो इंडियन पीनल कोड में दिए गए हैं और बाकी सारे ऑफेंसेस अदर देन आईपीसी, बाकी सारे ऑफेंसेस। तो देखिए जो आईपीसी में दिए गए हैं उनको कौन ट्राई करेगा और किस अकॉर्डिंग वो ट्राई होंगे। तो यही बोला गया इसमें कि ऑफेंसेस अंडर आईपीसी में be tried by first the high court. High court उन्हें ट्राई कर सकता है। इसका ये मतलब नहीं है कि पहले नंबर हाई कोर्ट का है उन्हें ट्राई करने का, बिल्कुल नहीं। इसमें सिर्फ सीरीज़ नहीं बताई गई है, इसमें सिर्फ यह बताया गया है कि कौन-कौन से कोर्ट्स ट्राई कर सकते हैं। ठीक है, तो हाई कोर्ट ट्राई कर सकता है आईपीसी के ऑफेंसेस को। सेकंड है और जैसे लिखा हुआ है the court of sessions try कर सकता है, बिल्कुल कर सकता है। और any other court by which such offences shown in the first schedule to be triable. First schedule code of criminal procedure का जो जो बताता है कि इस ऑफेंस को ये कोर्ट ट्राई करेगी उसके अकॉर्डिंग होगा। तो इसमें कौन-कौन सी कोर्ट्स ट्राई कर सकती है आईपीसी के ऑफेंसेस को? High court, court of session और या फिर वो वाली कोर्ट जो उस ऑफेंस के सामने मेंशन है कहाँ पे, शेड्यूल नंबर फर्स्ट में। ठीक है, सेकंड ऑफेंस बोले गए हैं any other offences means apart from IPC. देखिए इनको कौन ट्राई करेगा, इनमें इनको ट्राई करेगा when any court is mentioned then by such court. जैसे जुवेनाइल्स के ऑफेंसेस हैं, ठीक है, आईपीसी में नहीं दिए गए हैं, या फिर, अ, इकोनॉमिक ऑफेंसेस हैं नहीं दिए गए, इनकम टैक्स के ऑफेंसेस हैं नहीं दिए गए हैं, तो ये सारे ऑफेंसेस अदर देन आईपीसी हो गए first of all. And second is कि ये कौन ट्राई करेगा इन्हें, क्या ऊपर वाली सीरीज़ लगेगी? बिल्कुल लगेगी या फिर नहीं लगेगी वो हम आगे देखेंगे। बट इसमें ये बोला गया है कि इन ऑफेंसेस के सामने या इनके एक्ट में जो कोर्ट्स मेंशन की गई है फर्स्ट ऑफ ऑल उनका ही नंबर आता है। ठीक है, जैसे इनकम टैक्स के वहाँ पे कोई बताया गया होगा, अपना मनी लॉन्ड्रिंग में कुछ बताया गया होगा, तो नारकोटिक्स का अलग कोर्ट होगी। तो जहाँ बताए गए हैं फर्स्ट ऑफ ऑल वहीं होगा, वहीं ट्राई होगा।
And if no court is mention, अगर कोई ऐसा केस है या फिर ऐसा कोई, अ, फैक्ट है कि जिसमें कोई कोर्ट मेंशन नहीं है, तो वहाँ पे क्या होगा? देखिए वहाँ पे होगा फिर वही सेम हाई कोर्ट या फिर court shown in the first schedule to be triable, या तो हाई कोर्ट, हाई कोर्ट की तो पूरी ज्यूरिसडिक्शन है पूरे स्टेट में, और या तो फिर court shown in first schedule to be triable, या फिर सेम जो फर्स्ट शेड्यूल में दिखाया गया है उस ऑफेंस के सामने, या फिर बताया गया है फर्स्ट शेड्यूल में उसके बारे में, वही कोर्ट उसे ट्राई करेगी। तो यहाँ पे हमने देखा कि कोर्ट्स कौन-कौन से ऑफेंसेस को कौन-कौन सी कोर्ट्स ट्राई कर सकती है, कॉग्निजेंस ले सकती है। ठीक है, नेक्स्ट में चलते हैं। अब एक केस है, केस बहुत ही इंटरेस्टिंग है, हरीश चंद्र वर्सेस कविंद्र नारायण 1936 का है। इसमें ये बोला गया कि the high court can not straight away take cognizance. देखिए जो मैं पहले बोल चुका हूँ कि अगर हाई कोर्ट मेंशन है, इसका ये मतलब नहीं है कि हाई कोर्ट ही स्ट्रेट अवे कॉग्निजेंस ले लेगा ऑफेंस का एंड ट्राई द अक्यूज। ठीक है, instead it has to follow the procedure prescribed by the court. High court को भी पूरा प्रोसीजर जो भी प्रिस्क्राइब किया गया है वो फॉलो करना पड़ेगा। ठीक है, हाई कोर्ट अगर मेंशन है तो वो क्रोनोलॉजी नहीं है। ठीक है, तो इस केस में यही बताया गया है। चलिए नेक्स्ट स्लाइड में चलते हैं। अब आती है पावर्स की बात। पावर्स हम कैसे किसी की जज करते हैं, उसकी पावर सेंटेंस देने की, उस अकॉर्डिंग हम उसे देखते हैं कि हाँ कौन ज़्यादा पावरफुल है, कौन किसको कितना पनिश कर सकता है। पावर का जजमेंट उससे ज़्यादा लगाया जाता है कि हाँ ये कोर्ट इसको इतना टाइम तक पनिश कर सकती है, इट मीन्स ये ज़्यादा बड़ी कोर्ट है, और दूसरी वाली कम कर सकती है तो वो शायद छोटी कोर्ट है। तो यही यहाँ पे चलता है कि सेंटेंसेस विच कोर्ट्स में पास, कौन कौन सी कोर्ट्स क्या क्या सेंटेंस किस अकॉर्डिंग पास कर सकती है। तो देखिए ये सेक्शन 28 है, अगर कोड ऑफ क्रिमिनल प्रोसीजर का बोले, बाकी ये जानना सबके लिए ज़रूरी है, चाहे वो crpc पढ़े या ना पढ़े, या पढ़ता हो या ना पढ़ता हो। ठीक है, तो हम देखते हैं हाई कोर्ट, हाई कोर्ट का पूरा ज्यूरिसडिक्शन है एक स्टेट में, तो ये, ये कौन सी सेंटेंस पास कर सकता है? ये any sentence authorise by law, law ने जो भी सेंटेंस ऑथराइज कर दी हाई कोर्ट उसे पास कर सकता है, उसको किसी की परमिशन की कोई ज़रूरत नहीं है। सेकंड इज सेशंस जज या फिर एडिशनल सेशंस जज। अब सेशंस जज भी एक वैल्यूएबल पोस्ट है, एक डिस्ट्रिक्ट का वो जज होता है, इसे डिस्ट्रिक्ट जज भी बोलते हैं जब वो सिविल केसेस देखते हैं। ये कौन सी सेंटेंस पास कर सकते हैं? ये, ये भी any sentence authorise by law, but a sentence of death is subject to confirmation by the high court. अगर ये डेथ की सेंटेंस देंगे तो हाई कोर्ट से कंफर्मेशन ज़रूर होनी चाहिए, अदरवाइज ये सारी पनिशमेंट्स दे सकते हैं law के according. Third one is assistant sessions जज। अब ये सेशंस जज के असिस्टेंट सेशंस जज होते हैं, ये कौन सी पनिशमेंट देंगे? Only imprisonment up to 10 years. इसके ऊपर की कोई भी पनिशमेंट, चाहे वो लाइफ की हो चाहे वो डेथ हो, कुछ भी हो, ये नहीं दे सकते। अप टू 10 ईयर्स तक की इम्प्रिजनमेंट असिस्टेंट सेशंस जज दे सकते हैं। अब हम आगे देखते हैं नेक्स्ट स्लाइड में।
magistrates. Magistrates कौन सी पनिशमेंट्स पास कर सकते हैं, ये सेक्शन 29 में दिया हुआ है। इसमें देखिए सबसे बड़ा magistrates में हेड जो होते हैं उन्हें हम बोलते हैं चीफ Judicial magistrate, या फिर जो मेट्रोपॉलिटन एरियाज होते हैं वहाँ हम बोलते हैं चीफ मेट्रोपॉलिटन magistrates. तो ये अप टू सेवन ईयर्स तक की इम्प्रिजनमेंट दे सकते हैं। इसके बाद आता है फर्स्ट क्लास magistrates या फिर हम बोलते हैं मेट्रोपॉलिटन magistrates. तो ये अप टू थ्री इयर्स तक की इम्प्रिजनमेंट दे सकते हैं, या फिर इनकी फ़ाइन पे भी बार है, कैपिंग लगी हुई है, जैसे फ़ाइन अप टू टेन थाउजेंड तक का ही फर्स्ट क्लास magistrates दे सकते हैं, या तो फिर वो दोनों भी दे सकते हैं, थ्री इयर्स तक की इम्प्रिजनमेंट और फ़ाइन अप टू टेन थाउजेंड। ऐसा ही सेम सेकंड क्लास magistrates का है, जो कि अप टू वन ईयर्स तक की दे सकते हैं पनिशमेंट और फ़ाइन अप टू फाइव थाउजेंड और बोथ। तो ये दिया हुआ है magistrates के बारे में सेक्शन ट्वेंटी नाइन में। अब बात करते हैं Executive magistrates की, क्योंकि जब भी हम magistrates की बात करते हैं तो हमारे माइंड में दो क्वेश्चंस आते हैं और दो फिगर्स आती हैं, एक Judicial magistrate और एक Executive magistrates. तो अब हम देखते हैं Executive magistrates क्या चीज़ है। देखिए ये होते क्या हैं, this includes district magistrates and other executive. सबसे बड़ी पोस्ट magistrates एग्जीक्यूटिव वाली कैटेगरीज में District magistrates की होती है, जिसे हम सिंपली DM बोलते हैं, और इसमें काफ़ी सारे magistrates और भी होते हैं। अब जो DM होता है वो क्या होता है, एक डिस्ट्रिक्ट का वो एडमिनिस्ट्रेटिव हेड होता है, इट मीन्स वो रिप्रेजेंटेटिव ऑफ गवर्नमेंट होता है एक तरीके से। तो देखिए, अ, इसको कौन अपॉइंट करेगा, appointed by state government. Third one is कि district magistrate is the head of the district होता है ऑन द एग्जीक्यूटिव साइड, और इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है सारे के सारे एडमिनिस्ट्रेटिव काम देखना एंड पुलिस एक्शंस। मतलब ये डिस्ट्रिक्ट का सबसे बड़ा एक तरीके से हेड होता है, गवर्नमेंट का रिप्रेजेंटेटिव होता है स्टेट गवर्नमेंट का, जो कि एडमिनिस्ट्रेटिव काम भी देखता है और पुलिस एक्शंस को भी देखता है। इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है डायरेक्टली। इसके जो प्रोविजंस है वो crpc में दिए हैं सेक्शन ट्वेंटी से लेकर ट्वेंटी थ्री तक, उसकी हम डिटेलिंग कभी और करेंगे, अभी इतना ही जानना सफिशिएंट है। अब हम आगे चलते हैं, आगे हम देखते हैं कि डिस्ट्रिक्ट Magistrate और Judicial magistrate, भाई इनका क्या कॉमन क्या है, क्या डिफरेंस क्या है, इनके बीच में काफ़ी इश्यूज रहते हैं। सबको इनके पावर्स के बारे में जानना है कि कौन बड़ा है, किसके पास ज़्यादा पावर है, DM के पास या फिर Judicial magistrate जो जो डिस्ट्रिक्ट जज बोले हम उनके पास। तो हम जानते हैं, यहाँ पे थोड़ा क्लियर करने की कोशिश करते हैं। इसमें यह है कि district magistrate is appointed and controlled by the state government. इन्हें अपॉइंट भी और कंट्रोल भी कौन करता है, स्टेट गवर्नमेंट। जबकि Judicial magistrates को कौन कंट्रोल करता है, high court of that state. पहला डिफरेंस इनमें ये है। Second is executive magistrates perform administrative and police functions, while judicial magistrate कौन से फंक्शंस करेंगे, Judicial फंक्शंस। इट मीन्स जैसी केस कोर्ट में गया तो जुडिशियल वर्क शुरू हो गया, तो वहाँ पे अब DM का कोई रोल नहीं रहा, ठीक है। अब हम थर्ड देखते हैं, district magistrate is equivalent to that of chief judicial magistrate. अगर हम इन दोनों, वैसे दोनों ही डेमोक्रेसी के अलग-अलग चीज़ें हैं, ठीक है, एक हमारा एग्जीक्यूटिव हो गया, एक हमारा judiciary हो गई, बट अगर हम इन्हें कंपैरिजन करने की कोशिश करें तो जो डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट की पोस्ट है ना, वो इक्विवेलेंट मानी जाती है कि चीफ Judicial magistrate, जो magistrates का हेड है जुडिशियल साइड में, उसके इक्विवेलेंट मानी जाती है district magistrate. While all executive magistrates including district magistrate, district magistrates भी और सारे के सारे Executive magistrates उस डिस्ट्रिक्ट के, वो किससे सबॉर्डिनेट माने जाते हैं? कोर्ट ऑफ सेशन से और डिस्ट्रिक्ट जज से। इसका मतलब यह हुआ कि डिस्ट्रिक्ट जज जो होता है वो काफ़ी बड़ी पोस्ट है और वो DM के फैसलों को भी रद्द कर सकती है। कोई भी अगर डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट ने कोई भी डिसीज़न लिया है, कोई भी नोटिस इशू किया है, तो वो सीजीएम के पास चैलेंज नहीं होता, वो डायरेक्ट कोर्ट ऑफ सेशंस में डिस्ट्रिक्ट जज के पास चैलेंज होता है, ठीक है। तो इससे हमें ये पता चला कि अगर पावर्स की बात करें, पनिशिंग पावर्स देखें और वैसे भी नॉर्मली पावर्स देखें, तो एक डिस्ट्रिक्ट जज के पास ज़्यादा पावर होती है और डिस्ट्रिक्ट magistrates के पास पावर है, बट डिस्ट्रिक्ट जज से वो लोअर रैंक में आता है, सबॉर्डिनेट होता है। तो आज की वीडियो में हमने जानने की कोशिश करी, होप आपको पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करना और शेयर भी ज़रूर करना। Thank you so much.